हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल पढ़ाई वाला में। तो बच्चों, इस समय CBSE की बहुत ही बड़ी एक खबर निकल के आ रही है। मैं आपके साथ प्रूफ के साथ शेयर करूंगा कि बच्चों, ये जो न्यूज़ है ये जी न्यूज़ के ऑफिशियल हैंडल पे पब्लिश की गई है कि जो आपके टर्म टू के एग्ज़ाम हैं बच्चों, उनको लेकर जो संयम भारद्वाज जी का बहुत बड़ा बयान आया है और इस आर्टिकल में क्या लिखा गया है मैं पूरा आपको बताऊंगा। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। बच्चों देखो, इस आर्टिकल में साफ-साफ ये कहा गया है कि जैसे कि कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, CBSE और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने टर्म टू के जो एग्ज़ाम है टेंथ और ट्वेल्थ के, वो करवाने का फैसला लिया है। पहला फेज़ जैसे कि नवंबर दिसंबर में हो चुका है और दूसरा फेज़ जो कि मार्च अप्रैल में होने वाला है। बात तो इंटरेस्टिंग बच्चों अब शुरू होती है कि जो सेकंड टर्म, अ, जे जो सेकंड टर्म के एग्ज़ाम हैं उनका कैंसिल होने का जो चांसेस है वो बहुत कम है, क्योंकि थर्ड वेव ऑलमोस्ट कंट्रोल में है। लेकिन उससे उसके नीचे देखिए क्या लिखा है, however students who decide to skip the exams will be graded on the basis of their first term results. अगर बच्चे स्किप करते हैं टर्म टू के एग्ज़ाम्स तो उनके, उनको जो ग्रेड दिए जाएंगे, उनके जो मार्क्स कैलकुलेट किए जाएंगे, उनके टर्म वन जो फर्स्ट टर्म के, अ, रिजल्ट आएंगे ना, उन्हीं की बेसिस पे उनके मार्किंग की जाएगी। ये बहुत बड़ी खबर है बच्चों। नेक्स्ट लिखा है कि जो ड्यूरेशन है फेज़, सेकंड फेज, एग्जाम्स के सेकंड फेज की, वो दो घंटे की होगी और जो सब्जेक्ट होंगे वो सब्जेक्टिव होंगे। उसके बाद जो संयम भारद्वाज जी की बात निकल के आ रही थी, उन्होंने ये कहा है कि अगर सिचुएशन ज़्यादा ख़राब होती है तो सेकंड टर्म के जो एग्ज़ाम है वो नहीं होंगे, जो फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम है उनको ही फाइनल माना जाएगा और उसी के बेस पे आपका रिजल्ट प्रिपेयर किया जाएगा। लेकिन अगर, अ-, अगर ऐसी सिचुएशन नहीं होती है और आपके सेकंड टर्म के एग्ज़ाम होते हैं तो जो फाइनल रिजल्ट होगा वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के बेसिस पे होगा दोनों टर्म्स के। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो कि टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए काम की चे-, निकल के आई। लेकिन बात यहाँ पे ये आती है कि CBSE ये सब जो कह रही है, इसमें एक ऑफिशियल जो सर्कुलर है वो क्यों नहीं निकाल रही, क्यों, क्यों वो मतलब दूसरे आर्टिकल्स में जाके, मीडिया हाउसेस में जाके सब कुछ बोल रही है। CBSE को चाहिए अपना एक ऑफिशियल सर्कुलर निकाले सो that कि जो भी हो उस सर्कुलर के हिसाब से हो। क्यों बच्चों, अगर आपको ये सही लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.